अगर आप लोग engineering mechanics में अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हैं और बहुत ज़्यादा आपको डर लग रहा है कि engineering mechanics में कैसे पास होंगे, तो आपको अब डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से आपके जितने भी PYQ है यानी previous year question paper, इसका सॉल्यूशन इस वीडियो के माध्यम से करवाने वाले हैं। और जैसा कि आप सभी को मालूम होगा और मालूम नहीं होगा तो आप सभी को बता देते हैं कि जो आपके एक्सटर्नल एग्जाम 70 नंबर का होता है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मैक्सिमम मार्क्स 70 नंबर, तो 70 नंबर में से कम से कम 35 से 40 नंबर का जो क्वेश्चन होता है वो प्रीवियस ईयर से ही पूछा जाता है और आप सभी को पास होने के लिए सिर्फ 28 नंबर ही लाना होता है। इसीलिए अगर आप लोग अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हैं और सिर्फ पास होना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखने का प्रयास कीजिएगा। तो आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यह है engineering mechanics का previous year question paper, जो पिछले साल एग्जाम हुआ था उसी में ये सब क्वेश्चन पूछा गया था। तो चलिए आपको बता दें वो कौन-कौन से क्वेश्चन है जो प्रीवियस ईयर में पूछा गया था और अब की बार भी पूछा जा सकता है। तो आप लोग को एक और बात बता दें, जिनका भी क्वेश्चन रहता है कि सर क्या हिंदी में आंसर दे सकते हैं कि नहीं दे सकते हैं, तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे question paper में हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज का प्रयोग किया गया है। अगर आपको इंग्लिश समझ में नहीं आ रहा है तो थोड़ा बहुत आप लोग हिंदी का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन इसको सिर्फ फर्स्ट सेम के जो स्टूडेंट हैं वही अप्लाई करेंगे। बाकी जो लेटरल एंट्री से थर्ड सेम में एडमिशन लिए होंगे तो आप लोग हिंदी में नहीं लिखिएगा, क्योंकि आप लोग सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं। तो चलिए आप सभी को बता दें वो कौन-कौन से क्वेश्चन है जो पिछले बार पूछे गए थे। तो पहला क्वेश्चन है, यहाँ पर लिखा गया है question number 1, the component of force is dash, यानी एक बल का घटक होता है डैश होता है। उसके नीचे इसका चार ऑप्शन दिया गया है, हमेशा अपने परिणाम से कम होता है, परिणाम से ज़्यादा होता है, परिणाम के बराबर होता है, या इनमें से कोई भी नहीं। तो जैसा कि आप सभी को मालूम होगा, आप लोग थोड़ा बहुत पढ़े होंगे, तो जो कंपोनेंट ऑफ फोर्स होता है ये हमेशा क्या होता है, मैग्नीट्यूड से कम होता है, यानी always less than its magnitude. तो जो क्वेश्चन नंबर 1 है इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, एक और आप सभी को बात बता दें, अगर आपके मोबाइल में कोई भी ग्रुप होगा तो उस ग्रुप में इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि जो आपके दोस्त होंगे वो भी अभी तक कुछ नहीं पढ़े होंगे तो इस वीडियो को देख लेंगे तो वो भी पास हो जाएंगे। क्योंकि अगर आप लोग सिर्फ पास होना चाहते हैं तो previous year question paper काफ़ी होता है। एक और आप सभी को बात बता दें, जो भी लोग अभी तक आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल diploma classes को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सभी के पास सही समय पे जाता रहे। अब चलिए आप सभी को बता दें कि दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा गया था। तो दूसरा क्वेश्चन है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, the resultant of forces F one and F two make an angle alpha with F one and beta with F two, मतलब देन उसके बाद क्या होगा। आप लोग इस क्वेश्चन को हिंदी में पढ़िए। देखिए अभी आप लोग फर्स्ट सेम में होंगे या सेकेंड सेम में होंगे या थर्ड सेम में होंगे, ये जो पेपर है तीनों सेमेस्टर के लिए कॉमन पेपर है, यानी इसको सभी किसी को पढ़ना होता है। किसी स्टूडेंट को फर्स्ट सेम में पढ़ना होता है तो किसी को सेकेंड में पढ़ना होता है, और जो लोग लेटरल एंट्री से एडमिशन लेते हैं उनको थर्ड सेम में पढ़ना होता है। तो देखिए आप लोग हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चन को पढ़ने का प्रयास कीजिएगा। अगर आपको इंग्लिश समझ में नहीं आता है तो हिंदी में दो से तीन बार पढ़िएगा तो उसका आंसर आपको ऑटोमेटिक आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर पूछा गया है बल एफ वन और एफ टू का परिमाण एफ वन के साथ अल्फा कोण तथा एफ टू के साथ बीटा कोण बनाता है तो क्या होगा। तो फाइनली इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। जो अल्फा होगा वो क्या होगा, लेस देन बीटा होगा यदि F one greater than beta होगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। जो, तो जो क्वेश्चन नंबर टू है इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। एक और आप सभी को बात बता दें, अगर आप लोग इसका सॉल्यूशन लेना चाहते हैं कि आखिर कैसे आंसर आया है तो आप सभी लोग diploma classes की official Instagram ID diploma classes one, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, आप लोग वहां पर मैसेज कर सकते हैं। अगर आप लोग वहां पर मैसेज करते हैं तो इसका जो सॉल्यूशन है आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। ठीक है, तो चलिए अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है ये आपके चैप्टर में पढ़ना होगा एक टॉपिक लेडर, जिसको आप लोग सीढ़ी बोलते हैं, उसी से लिया गया है। क्वेश्चन है, a 13 metre long ladder is placed against a smooth vertical wall with a lower end 5 metre from the wall. The value of coefficient of friction between ladder and floor so that it means in equilibrium. यहाँ पर बोला गया है रिमेन्स इन इक्विलिब्रियम। तो आप लोग इस क्वेश्चन को एक बार हिंदी में पढ़ लीजिए। क्वेश्चन है, एक चिकना लंबवत दीवार के सहारे, क्या है, एक चिकना लंबवत दीवार के सहारे 13 मीटर लंबा सीढ़ी टिका हुआ है, ठीक है, जिसका निचला छोर दीवार से 5 मीटर के दूरी पर है। साम्य अवस्था यानी इक्विलिब्रियम में रखने के लिए सतह तथा सीढ़ी के बीच घर्षण गुणांक होगा। तो देखिए इसमें जो ऑप्शन है कोई भी सही नहीं दिया गया है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। आखिर कैसे सॉल्व होगा, इसका सॉल्यूशन लेने के लिए आप सभी को एक बार Instagram par message करना होगा। अगर हम यहाँ पर इसका सॉल्यूशन करवाएंगे तो वीडियो कम से कम 2 घंटा का हो जाएगा, ठीक है, इसीलिए हम यहाँ पर सिर्फ आप सभी को आंसर ही बता रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, तो चलिए हम इसको हिंदी में ही पढ़ के आप सभी को बता देते हैं। चौथा नंबर क्वेश्चन है, एक खुरदुरे नयन तल पर डब्लू भार का पिंड रखा है, तल का झुकाव क्षैतिज के साथ घर्षण कोण से ज़्यादा है, वस्तु क्या होगा। ठीक है, तो इसका फाइनली करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए है साम्यावस्था में होगा, ऑप्शन बी है नीचे की तरफ चलेगा, ऑप्शन सी है ऊपर की तरफ चलेगा, ऑप्शन डी है इनमें से कोई भी नहीं। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नीचे की तरफ चलेगा, यानी ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, और आप सभी को एक और बात बता दें, जो आप लोग के सब्जेक्ट है engineering mechanics, इसमें जो फोर्स आप लोग का चैप्टर होगा वहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे। अगला क्वेश्चन है the non concurrent forces में बी, यानी नॉन कंकरेंट फोर्स कौन कौन सा होता है। एक होता है कंकरेंट फोर्स, दूसरा होता है नॉन कंकरेंट फोर्स। तो पिछले बार नॉन कंकरेंट फोर्स पूछा गया है, तो अब की बार कंकरेंट फोर्स पूछा जाएगा। आप लोग यहाँ से एक ऑब्जेक्टिव को याद कर लीजिएगा। पिछले बार पूछा गया है नॉन कंकरेंट फोर्स, तो अब की बार पूछा जाएगा कंकरेंट फोर्स कौन कौन सा है। ये आप सभी को 100% गारंटी के साथ बोल सकते हैं कि ये क्वेश्चन आपकी बार आपके एग्जाम में पूछा ही जाएगा। तो आप सभी को एक बात बता देगा, ऑप्शन सी, यानी ऑप्शन ए और ऑप्शन बी, इसका दोनों ही सही है, यानी यह जो दोनों है नॉन करेंट कंकरेंट फोर्स होता है।
हो जाएगा।
आप लोग अब की बार जो कंकरेंट फोर्स है उसको पढ़ लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है और यह है न्यूमेरिकल। 120 डिग्री के कोण पर दो बल कार्य करती है, यदि बड़े बल 15 न्यूटन है, ठीक है, और उसका परिणामी बल छोटे बल के लंबवत है तो छोटे बल का मान क्या होगा। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर बोला गया है 15 न्यूटन और यहाँ पर लिखा गया है 50 न्यूटन। इसीलिए आप लोग जो भी क्वेश्चन को पढ़िएगा उसको अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। तो फाइनली आप लोग इसको जो 50 न्यूटन है उसको लेकर के सॉल्व कीजिएगा। तो इस क्योंकि जो इंग्लिश होता है उसमें सही दिया गया होता है। तो फाइनली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी 25 न्यूटन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आखिर कैसा हुआ है उसका सॉल्यूशन आखिर आप सभी को कहाँ मिलेगा, आपको ऑलरेडी बता दिए हैं। अगला क्वेश्चन है, देखिए, एक cubical block rest on an inclined plane of mu, mu का मतलब मान दे दिया गया है। The angle of inclination when the block just slide down the inclined plane will be, यानी आप सभी को मालूम होगा कि जो टेन थीटा कितना होता है, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जो क्वेश्चन नंबर 7 है, 30 डिग्री का भाई लोग कितना होता है, तो वन बटा रूट थ्री होता है। तो फाइनली इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, देखिए ये जो क्वेश्चन है फ्रिक्शन से पूछा गया है। The value of kinetic friction is smaller in the case of, यानी किसके मामले में जो गतिज घर्षण का मान है वो कम होता है। तो फाइनली आप सभी को बता दें जो रोलिंग फ्रिक्शन है इसके मामले में कम होता है। अगला क्वेश्चन है, देखिए आप सभी को एक और बात बता दें, जो लिमिटिंग फ्रिक्शन है, स्लाइडिंग फ्रिक्शन है, स्टैटिक फ्रिक्शन है, रोलिंग फ्रिक्शन है, आप लोग चारों को पढ़ लीजिएगा। अब की बार बोलेगा राइट शॉर्ट नोट्स, ठीक है, यानी शॉर्ट नोट्स लिखने के लिए आ जाएगा चारों के ऊपर, ये आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, देखिए the larger and smaller diameter of a differential wheel and axle are अस्सी एम एम एंड सत्तर M M respectively, the velocity ratio will be. तो देखिए इसमें जो है क्वेश्चन ही रॉन्ग दिया गया था, तो इसका कोई भी आंसर सही नहीं था। अगला क्वेश्चन है, A certain lifting machine having same mechanical advantage and same velocity ratio, the machine must be, यानी एक लिफ्टिंग मशीन है उसका mechanical advantage and velocity ratio, मतलब एम ए को लिखते हैं मैकेनिकल एडवांटेज और वी आर को लिखते हैं वेलोसिटी रेशियो, दोनों समान है तो क्या होगा, आइडियल होगा, रिवर्सिबल होगा या दोनों होगा। तो देखिए इसका का करेक्ट आंसर हो जाएगा दोनों होगा। आप लोग पढ़ लीजिएगा आइडियल मशीन क्या होता है, रिवर्सिबल मशीन क्या होता है, इरिवर्सिबल मशीन क्या होता है। तीनों में से एक क्वेश्चन अब की बार आपके एग्जाम में पूछा ही जाएगा। अगला क्वेश्चन है और यह क्वेश्चन पूछा गया है बीम से। A simply supported beam of length 6 metre, यानी कोई बीम है जो 6 मीटर लंबा है, ठीक है, और इस पर जो मोमेंट है कितना है, 60 किलो न्यूटन है, यानी carry couple of moment 60 kilo newton at a mid span, यानी बीच में है। The support reaction will be dash respectively. जब आप लोग इसको सॉल्व कीजिएगा तो फाइनली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है द लोड, क्या क्वेश्चन है, the load A will be lifted by an effort 12 newton if the velocity ratio is 18 and efficiency of machine 60%, तो क्या होगा। ठीक है, तो फाइनली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, आप लोग इसको एक बार हिंदी में भी पढ़ लीजिएगा। 12 न्यूटन के प्रयास से डैश भार उठाया जाएगा यदि इस भार पर मशीन की दक्षता 60% है तथा वेलोसिटी रेशियो 18 है, तो फाइनली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 129.6 न्यूटन। ठीक है, अगला क्वेश्चन है the maximum efficiency of a lifting machine is, क्या बोला है, maximum efficiency of lifting machine, यानी एक भार उठाने वाली मशीन की अधिकतम दक्षता डैश होती है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1 upon M multiply velocity ratio. अगला क्वेश्चन है a beam supported on more than 2 support. देखिए कोई बीम है इसमें 2 से ज़्यादा सपोर्ट है तो इसको क्या बोलते हैं, कंटिन्यूअस बीम बोलते हैं। अगर 2 से ज़्यादा है तो कंटिन्यूअस बीम बोलेंगे।
अगर जो सिंपली सपोर्टेड बीम है, ओवर हैंगिंग बीम है और फिक्स्ड बीम है, आप लोग चारों के बारे में पढ़ लीजिएगा। अब की बार चारों के बारे में आपसे पूछा जाएगा। अगर ओवर हैंगिंग बोलेगा तो ओवर हैंगिंग में क्या होता है, एक पहले या एक बाद में ऐसे रहता है, ठीक है। जो फिक्स बीम होता है दोनों तरफ से फिक्स होता है, लेकिन जो कंटिन्यूअस बीम है इसमें दो से ज़्यादा सपोर्ट रहेगा तो उसको क्या बोलेंगे, कंटिन्यूअस बीम बोलेंगे। अगला क्वेश्चन है the Lami's theorem is applicable only for, यानी लामी थ्योरम का प्रयोग हम कब करते हैं, तो कब करते हैं, only coplanar and concurrent force के लिए करते हैं। तो फाइनली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। आप लोग लामिस थ्योरम, वेरिगन्स थ्योरम और प्रिंसिपल ऑफ ट्रांसमिसिबिलिटी तीनों को पढ़ लीजिएगा, तीनों में से एक क्वेश्चन हर एक साल पूछा ही जाता है।
अगला
क्वेश्चन है, हम इसको हिंदी में पढ़ के आप सभी को समझा देते हैं। स्थिर अनिर्धारित धरन का उदाहरण है। तो आप सभी को एक बता दें ये क्या होता है। वैसा बीम जो तीन इक्वेशन से सॉल्व हो जाए उसको बोलते हैं निर्धारित बीम, और अगर तीन से ज़्यादा इक्वेशन लगेगा तो उसको बोलेंगे अनिर्धारित धरन। तो देखिए जो फिक्स बीम होगा और जो कंटिन्यूअस बीम होगा, यानी ऑप्शन ए एंड सी, इसमें तीन से ज़्यादा इक्वेशन को लगाना होगा सॉल्व करने के लिए, तो इसको हम क्या बोलेंगे, अनिर्धारित धरन का उदाहरण है। वहीं अगर बोलेगा, देखिए पिछले बार बोला गया है अनिर्धारित, तो अब की बार पूछ देगा निर्धारित, तो अ, जो अनिर्धारित है इसमें हो जाएगा आपका फिक्स बीम और कंटिन्यूअस बीम, ठीक है। और लेकिन अगर सिर्फ बोलेगा निर्धारित तो इसमें हो जाएगा ओवर हैंगिंग, इसके बाद हो जाएगा सिंपली सपोर्टेड, ठीक है। तो आप लोग याद रखिएगा, पिछले बार उसको पूछा गया है तो अब की बार बोला जाएगा निर्धारित धरन का उदाहरण क्या है, तो उसमें हो जाएगा सिंपली सपोर्टेड और ओवर हैंगिंग। अगला क्वेश्चन है, ये सेंट्रोइड से लिया गया है। The centroid of a semi circular plate of 66 centimetre diameter from its base, यानी बेस से इसका जो डायमीटर है 66 सेंटीमीटर है। तो ये बिल्कुल फार्मूला पे है, फार्मूला पे आप लोग इसको पुट कीजिएगा, इसका आंसर आ जाएगा। फाइनली इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा, क्या हो जाएगा आप सभी को बता दें, जो 14 सेंटीमीटर है यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल फार्मूला पे है।
अगला क्वेश्चन है unit of the first moment of area of any given plane. तो क्या होता है? एरिया मल्टीप्लाई डायामीटर। तो एरिया का क्या होता है? सेंटीमीटर स्क्वायर, और डायामीटर का क्या होता है? तो सेंटीमीटर होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेंटीमीटर क्यूब। अगला क्वेश्चन है centre of mass and centre of gravity of a rigid body, यानी एक रिगिड बॉडी में पिंड का द्रव्यमान और गुरुत्व केंद्र आखिर कहाँ पर होता है। तो फाइनली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मे या may not coincide with each other. ठीक है, अगला क्वेश्चन है the centre of gravity of a solid rigid circular cone lies on its axis at the height of dash dash. तो फाइनली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, देखिए इसमें जो है कोई भी सही आंसर नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई भी नहीं। अब चलिए आप सभी को बता दें, आप लोग देख लिए ग्रुप ए का क्वेश्चन जिसमें आपसे 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया था, जो आपसे 4 नंबर में क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये पूछा जाएगा 5 क्वेश्चन, यानी 4 मल्टीप्लाई 5 आपका 20 नंबर हो गया। उसके बाद फिर आपसे पूछा जाएगा 6 नंबर का क्वेश्चन, 6 नंबर का भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा 5, यानी 6 मल्टीप्लाई 5 इक्वल टू हो जाएगा 30। तो ग्रुप ए से 20 नंबर, ग्रुप बी से 20 नंबर और ग्रुप सी से 30 नंबर, टोटली हो जाएगा 70 नंबर। और आपको पास होने के लिए सिर्फ लाना है 28 नंबर। अब चलिए देख लेते हैं कि ग्रुप बी में आखिर कौन-कौन से क्वेश्चन पूछा गया है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं और इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इसके अथवा वाला क्वेश्चन है जो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, explain any 4 type beam with net sketch. तो क्या होता है, सिंपली सपोर्टेड बीम हो जाएगा, ठीक है, एक कंटिन्यूअस बीम हो जाएगा, एक ओवरहैंगिंग बीम हो जाएगा, ठीक है। तो जो आपका सिंपली सपोर्टेड बीम होगा वो कैसा होगा, उसका फिगर का ड्रॉ करना है। जो कंटिन्यूअस बीम होगा वो कैसा होता है, जो फिक्स बीम होता है वो कैसा होता है, ठीक है, और जो ओवरहैंगिंग बीम होता है वो कैसा होता है। चारों का फिगर बना देना है और उसके बारे में कुछ कुछ लिख देना है। क्या होता है, सबसे पहले आप सभी को फिगर बना देना होगा। जैसे कि जो सिंपली सपोर्टेड बीम है वो कुछ इस प्रकार से होता है, जो ओवरहैंगिंग बीम है वो कुछ इस प्रकार से होता है, ठीक है, जो कंटिन्यूअस बीम है वो कुछ इस प्रकार से होता है, इसमें दो से ज़्यादा रिएक्शन लगे रहते हैं। और जो फिक्स बीम है ये दोनों की ओर से मतलब फिक्स रहता है।
तो ऐसे ही आपको फिगर बना के उसके बारे में कुछ कुछ लिख देना है। अगला क्वेश्चन है explain the principle of transmissibility with suitable example. देखिए जो प्रिंसिपल ऑफ ट्रांसमिसिबिलिटी है इसके बारे में आपको बताना है। तो सबसे पहले इसका एक फिगर ड्रॉ कर देना होगा। प्रिंसिपल ऑफ ट्रांसमिसिबिलिटी के अनुसार कोई भी फोर्स को एक की ओर से लेकर के हम आगे पीछे इसको घसका सकते हैं, ठीक है, यानी अप डाउन कर सकते हैं, लेकिन सेम लाइन ऑफ एक्शन होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, और यह जो क्वेश्चन है कहाँ से लिया गया है आप लोग देख सकते हैं, फ्रिक्शन से लिया गया है। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया है आपसे, derive the relation between coefficient of friction and angle of friction. तो आप लोग देखिए बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, इसका भी आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। अगर सॉल्व नहीं होगा तो एक बार मैसेज कीजिएगा, इसका जो अगला वीडियो होगा उसमें सॉल्यूशन करके आपको बता देंगे। अगला जो क्वेश्चन है ये बीम से पूछा गया है। पाँच नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया है, जैसे कि आप सभी को बताए थे कि रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल जो है वहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो वहीं क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पर पूछा गया है इरिवर्सिबल के लिए, तो आपकी बार पूछा जाएगा रिवर्सिबल के लिए। उसके नीचे क्वेश्चन है, और ये जो है स्क्रू जैक का न्यूमेरिकल क्वेश्चन है जो बिल्कुल इजी है। अगला क्वेश्चन है, एक क्या बोला गया है, बीम से क्वेश्चन है जिसको आपको बनाना है, कैसे बनाना है यहाँ पर आप सभी को बताया गया है कि ग्राफिकल मेथड से आप सभी को इसको सॉल्व करना है। अगला क्वेश्चन है, by the method of integration find the centre of gravity of a solid cone of height H. ठीक है, तो आप लोग इसको सॉल्व कर लीजिएगा। तो ये फाइनली हो गया ग्रुप ए, ग्रुप बी। अब आ गया ग्रुप सी। ग्रुप सी में पाँच क्वेश्चन होंगे और प्रत्येक क्वेश्चन होंगे आपका सिक्स मार्क्स का। तो क्वेश्चन पूछा गया है state the state and explain the Lami's theorem. जो लामिस थ्योरम होता है ये कुछ इस प्रकार से होता है। यहाँ पर एक अल्फा कोण बनेगा, यहाँ पर एक बीटा बनेगा, यहाँ पर एक गामा बनेगा, जो किसके किसके लिए होता है, कोप्लेनर एंड कॉन्करेंट फोर्स के लिए होता है। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, आप लोग इसको देख लीजिएगा। उसके नीचे आपसे बोला गया है एक बीम दिया गया है जिस पर जो फोर्स लग रहा है वो यूडीएल है, यानी यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड। अगर देखिए अगर ऐसा लोड होगा तो यूडीएल होगा, अगर ऐसा होगा तो आपका यूवीएल होगा, अगर ऐसा होगा तो आपको पॉइंट लोड होगा। तीन टाइप का लोड होता है। अगला फिर क्वेश्चन पूछ दिया गया है बीम वाला ही, आप लोग इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उसके नीचे क्या क्वेश्चन पूछा गया है, ये जो क्वेश्चन है आप सभी से फ्रिक्शन से पूछा गया है।
इसके नीचे जो क्वेश्चन है ये भी फ्रिक्शन से है। तो देखिए आपको सबसे ज़्यादा फ्रिक्शन टॉपिक पर फोकस करना होगा। अगर आप लोग फ्रिक्शन टॉपिक को अच्छा से पढ़ लेते हैं तो आराम से आप लोग 40-50 नंबर ला सकते हैं। उसके नीचे क्या है, ये जो क्वेश्चन है सेंट्रोइडल एक्सिस से क्वेश्चन पूछा गया है। Centroidal axis, centre of gravity, दोनों को पढ़ लीजिएगा, यहाँ से हर एक साल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब जो क्वेश्चन आपका आ गया आप लोग देख सकते हैं कहाँ से पूछा गया है। जो व्हील आपका एक, अ, टॉपिक होगा वहीं से इस क्वेश्चन को पूछा गया है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you. जो भी लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं की-, किए होंगे तो आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को अपने अपने ग्रुप में शेयर जरूर कीजिएगा, ताकि जो आपके दोस्त होंगे उनको भी मालूम चल जाएगा कि आखिर कैसा क्वेश्चन पूछा जाएगा और कैसा क्वेश्चन पिछले बार पूछा गया था। Thank you.